जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पर दिया गया है the simple interest on a sum of money four by ninth of the principal and the number of year is equal to the rate percent, then find the rate percent per annum. तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए, यहाँ पर देखिए इसने मुझे एक वैल्यू दे रखी है कि फोर बाय नाइन दे रखा है, यानी कि फोर बाई नाइन दे रखा है principal अमाउंट का, इसका मतलब चार रुपये जो होगा वो इंटरेस्ट होगा नाइन रुपीज़ पर, यानी नाइन रुपीज़ principal. तो इस टाइप का जब भी क्वेश्चन आए तो कुछ नहीं करना, ये फोर मेरा इंटरेस्ट हो गया, नाइन मेरा principal हो गया, इनटू में आप इसे हंड्रेड करेंगे तो ये आपका परसेंटेज आएगा। अगर आपका टाइम निकालना है, इसने टाइम इक्वल दे रखा है रेट के या रेट इक्वल टाइम के दे रखा है, तो दोनों में आपको कुछ नहीं करना, इसका आप रूट करेंगे तो जो आपको निकल के आएगा वो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल के आएगा, यानी कि ट्वेंटी बाय में क्या हो जाएगा थ्री, तो इसे बोल सकते हैं सिक्स टू बाय में थ्री परसेंट क्या आएगा मेरे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट। अगर टाइम निकालने के लिए बोलते तो भी इसको आपको ऐसे ही रूट करना था। एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए यहाँ पर principal कितना है मेरे पास में आपका nine rupees, nine rupees principal है, तो मैंने आर अपॉन में हंड्रेड माना और मुझे दे रखा है आर परसेंट, आर जो बराबर दे रखा है वो टाइम के बराबर दे रखा है, यानी कि मैंने एक और आर मान लिया टाइम पीरियड को, यानी कि आर is equal to में ये कितना हो जाएगा आपका, कितना इंटरेस्ट दे रखा है इसने आपका फोर रुपीज़, तो ये आर इंटू में आर मेरे पास यहाँ होगा फोर इंटू में मेरे पास में हंड्रेड होगा, अपॉन में मेरे पास नाइन होगा, तो आर की वैल्यू निकालनी है तो ये जाके इधर उल्टा हो जाएगा, यानी कि टू इंटू में टू इंटू में टेन इंटू में टेन अपॉन में कितना हो जाएगा आपका थ्री इंटू में थ्री, तो ये आर जो मेरे पास बराबर आएगा वो ट्वेंटी बाय में थ्री परसेंट आएगा, यानी कि मैं डायरेक्टली इसे कह सकता हूँ सिक्स टू बाय में थ्री परसेंट आएगा। और जो ऑप्शन जो बी दिखाई दे रहा है आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।